Hello viewers, welcome once again. मेरा नाम शक्ति सिंह सोलंकी है और आज हम इस नए सेशन में नए वीडियो के साथ में जिस टॉपिक पर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन एंड स्ट्रेस। ये दोनों से मिला जुला, ये दोनों अपने आप में जुड़े हुए टॉपिक हैं। हम स्ट्रेस को ट्रांसक्रिप्शन से और ट्रांसक्रिप्शन को स्ट्रेस से हम अलग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये कुल मिलाकर स्ट्रेस ही होता है जो आपका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन डिटरमिन करता है। और इसको अच्छी तरह से समझने के लिए किस प्रकार स्ट्रेस जो है आपके प्रोनाउंसिएशन को प्रभावित करता है उसके ऊपर हम बात करते हैं और उसके ऊपर हम उन कारणों को जानेंगे कि किस तरह से स्ट्रेस आपके ट्रांसक्रिप्शन को प्रभावित करता है। ये क्योंकि ये जो पूरा जो मामला है वो किससे संबंधित है, लैंग्वेज से संबंधित है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं कुछ बेसिक चीज़ें जो मैंने अपने, क्योंकि फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन के ऊपर मैंने शुरुआती वीडियो में एक पूरा सेशन 51 मिनट्स का जो पूरा सेशन मैंने इसके ऊपर दे रखा है। अगर आपको फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन सीखना है उसके बारे, उससे इस वीडियो से पहले आप उस वीडियो को अवश्य देख लें, ताकि आपको उस फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन क्या होते हैं, क्यों आवश्यकता होती है। हमें हिंदी में तो फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन की आवश्यकता नहीं होती है, तो फिर इंग्लिश में फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन की आवश्यकता क्यों होती है, ये क्या कारण है, ये सारा ही मैंने डिटेल में उसमें जो भी है कॉन्सोनेंट्स हैं, वाउल्स है, ये मैंने पूरा उस सेशन में बता रखा है। अब मैं आगे बढ़ने से पहले दो तीन महत्वपूर्ण बातें आपके साथ में शेयर करना चाह रहा हूं। वो किससे संबंधित है? वो लैंग्वेज से संबंधित है। और वो किससे संबंधित है? वो आपके उस एग्जाम से संबंधित है जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं और जिसमें स्ट्रेस और फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन उस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले महत्वपूर्ण बात यह है कि हम किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं लैंग्वेज की। हम लैंग्वेज लर्निंग की बात कर रहे हैं, हम लैंग्वेज को सही करने की बात कर रहे हैं, हम लैंग्वेज को सीखने की बात कर रहे हैं, हम लैंग्वेज को का उच्चारण सही करने की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं इसके सबसे महत्वपूर्ण भाग पर आता हूं कि एक लैंग्वेज कैसे सीखी जाती है। एक भाषा, कोई भी भाषा हो, हम यहाँ पर केवल इंग्लिश की बात नहीं कर रहे हैं। आपको जापानीज सीखनी है, आपको चाइनीज सीखनी है, आपको इटालियन सीखनी है, आपको फ्रेंच सीखनी है, आपको वही करना पड़ेगा जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। आपको वही मेथड फॉलो करना पड़ेगा चाहे आप कोई सी भाषा सीख रहे हैं। तो वो वो क्या है? A language learning, a language, a language is learned through through ears. ये मूल है, ये मूल बात है कि एक भाषा, एक भाषा किससे सीखी जाती है? A language is learn through ears. एक भाषा कान के माध्यम से सीखी जाती है। फ्रेंड्स, जो भाषा शिक्षण है उसमें सबसे महत्वपूर्ण क्या है? आपके कान है। आप अपने कान को एक्टिव करिए, आप उस भाषा को ज्यादा से ज्यादा एक्सपोज करिए, अपने कान को उस भाषा तक ले जाइए। यानी कि आप उस भाषा को जितना ज्यादा सुनेंगे उतना ज्यादा आप उसको बोल पाएंगे। बिना सुने बोलना असंभव है। ये जो मैं बात कह रहा हूं ये बिल्कुल नेचुरल बात है, बिल्कुल स्पॉन्टेनियस बात है, बिल्कुल प्राकृतिक बात है, बिल्कुल नैसर्गिक बात है। यानी कि आपको इसे फॉलो करेंगे तो ही आप भाषा को बोल पाएंगे, अन्यथा नहीं। क्योंकि इसको, इसका उदाहरण मैं आपको बता दूं कि जो व्यक्ति जन्म से बहरा होता है, जो जन्म से बहरा होता है वो जन्म से गूंगा होता है। उसके टंग भी होती है लेकिन वो फिर भी गूंगा होता है। क्यों होता है? क्यों होता है? उसका कारण है कि उसकी कान जो है वो सुन नहीं पा रहा है, तो उसको इनपुट नहीं मिला है। जब इनपुट नहीं मिला है तो वो आउटपुट नहीं दे सकता है। आप कंप्यूटर में जब तक इनपुट नहीं डालेंगे तब तक आप आउटपुट नहीं निकाल सकते। ये बिल्कुल नेचुरल चीज है, बिल्कुल साइंटिफिक चीज की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं, बिल्कुल स्पॉन्टेनियस चीज की बात हम यहाँ कर रहे हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण क्या है? A language is learn through ears. इसके साथ में एक बात मैं इसको कोट कर रहा हूं, language language starts starts language starts with the ear. ये किसने कही है? ये बात जो है मैंने सीधा ही ओ कोनर, ओ कोनर, ये एक फोनेटिक्स के विद्वान हैं जिन्होंने फोनेटिक्स के ऊपर बहुत सारा काम किया है और बेटर इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन, इन्होंने एक बुक लिखी है जो फोनेटिक्स के मामले में, आपके साउंड के मामले में बहुत यूजफुल बुक है। उन्होंने अपनी बुक में जो इंट्रोडक्शन है वहां पर लिखा है language starts with the with the ear, कि लैंग्वेज जो है वो कान से शुरू होती है। मेरा यहाँ पर कहने का तात्पर्य ये है कि हम यहाँ पर जिस बात की बात कर रहे हैं, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन की बात कर रहे हैं, हम स्ट्रेस की बात कर रहे हैं, ये सारा मामला किससे संबंधित है? साउंड से संबंधित है। इसलिए अगर आपको इसको सही करना है तो आप करेक्ट इंग्लिश सुनिए। आप जितना अच्छा सुनेंगे, जितना जो सुनेंगे वो बोलेंगे। सीधी सी बात है, ये बिल्कुल नियम है, आप मानकर चलिए कि आप जैसा सुनेंगे वैसा बोलेंगे। आप अगर वाज सुनेंगे तो वाज ही बोलेंगे, अगर आप वोज सुनेंगे तो वोज बोलेंगे। ये बिल्कुल स्पॉन्टेनियस है, ये बिल्कुल इनपुट और आउटपुट का मामला है। तो यहाँ पर हमने एक बेसिक चीज की बात कर दी। किसकी बात की हमने यहाँ पर? हमने यहाँ बात की कि लैंग्वेज जो है वो किससे शुरू होती है? वो होती है शुरू आपकी आ, कान से। और उन्होंने एक दो चीज और भी कही है कि आप लैंड मी your ears, यानी कि आप जो है मुझे कान आपके लैंड करिए, यानी कि मुझे कान दे दीजिए। यानी कि उनका कहने का मतलब है कि आप जितना ज़्यादा उस चीज़ को सुनेंगे उतना ज़्यादा प्रभावशील ढंग से आप उसको सीख पाएंगे। ये ये तो हो गई कुछ बेसिक बात जो लैंग्वेज में इससे संबंध में करनी थी। अब हम जो शुरू कर रहे हैं, जो हमारा जो टॉपिक है वो है phonetic transcription plus stress. Phonetic transcription में मैं इससे पहले वाले सेशन में डिटेल में चर्चा कर चुका हूं। अब हम आ रहे हैं एक तो स्ट्रेस के ऊपर, और दूसरा बात, दूसरी बात यह है कि किस प्रकार से स्ट्रेस जो है वो इफेक्ट करता है किसको, प्रोनाउंसिएशन को। कैसे स्ट्रेस जो है प्रोनाउंसिएशन को निर्धारित करता है, इस बात पर हम आ जाते हैं। यस, देखिए, सबसे पहले हम ये ध्यान दें कि स्ट्रेस क्या होता है। What is stress? Stress क्या होता है? स्ट्रेस होता है एन एक्स्ट्रा फोर्स, किसी एक्स्ट्रा फोर्स से, ज्यादा फोर्स से, ज्यादा बल देकर, ज्यादा जोर देकर, जिसको हम ये भी कह सकते हैं एम्फेसिस। आप क्या कर रहे हैं? आप उस पे किसी के ऊपर, किसी भाग के ऊपर आप जोर देकर कह रहे हैं, जोर देकर बोल रहे हैं। वो जोर देकर किसको बोल रहे हैं? दो चीजों को जोर देकर बोल रहे हैं आप। एक तो आप बोल रहे हैं वर्ड को, दूसरा आप जोर देकर बोल रहे हैं सिलेबल को।
आप इसको और समझ लीजिए, स्ट्रेस दो तरह से होता है, दो तरह से स्ट्रेस का यूज किया जाता है। एक तो होता है सेंटेंस स्ट्रेस और एक होता है word stress. Sentence stress, sentence stress और दूसरा होता है वर्ड स्ट्रेस। अब देखिए सेंटेंस स्ट्रेस में क्या होगा, सेंटेंस स्ट्रेस में एक सेंटेंस दिया होगा जिसमें किसी भाग पर ज्यादा जोर देकर बोला जाएगा तो वहां पर स्ट्रेस लगेगा। तो सेंटेंस स्ट्रेस में स्ट्रेस किस पे लगता है? वर्ड पर। ये ध्यान देने की जरूरत है इसमें। सेंटेंस में स्ट्रेस किस पे लगता है? सेंटेंस में स्ट्रेस लगेगा वर्ड पर, और वर्ड में किस पे लगेगा? सिलेबल पर। कोई एक इकाई पर उसमें, आ, यहाँ पर कोई यूनिट है उस वर्ड की, उसके ऊपर स्ट्रेस लगेगा। इसको सिलेबल को भी मैं समझा दूंगा कि सिलेबल क्या होता है थोड़ी सी देर में। यहाँ पर हम ये समझे कि तो दो बातें हो गई स्पष्ट। यहाँ पर दो बातें क्या हो गई कि हम जोर देकर स्ट्रेस जो है वो एन एक्स्ट्रा फोर्स है, एक्स्ट्रा फोर्स से किसी शब्द को बोला जाए या किसी सिलेबल को बोला जाए तो वो हमारा स्ट्रेस कहलाता है। यानी कि एन एक्स्ट्रा फोर्स या ये एक एम्फेसिस है, जोर देना है। सेंटेंस स्ट्रेस हो गया और वर्ड स्ट्रेस हो गया। वर्ड किस, वर्ड स्ट्रेस किस पे होगा? सिलेबल पर। वापिस वर्ड स्ट्रेस को दो भागों में बांट सकते हैं हम। एक तो प्राइमरी, कौन सा? प्राइमरी, और दूसरा सेकेंडरी। यानी कि एक तो हो गया आपका, एक तो हो गया आपका प्राइमरी मुख्य स्ट्रेस और दूसरा सेकेंडरी स्ट्रेस। अब ये कैसे मार्क होता है, कैसे कहां लगाया जाता है, इसके ऊपर हम बिल्कुल बात करेंगे। आप देखें तो यहां पर हमने क्या बात की है कि जो सेंटेंस है वो सेंटेंस स्ट्रेस हो गया, वर्ड स्ट्रेस हो गया, प्राइमरी हो गया, सेकेंडरी हो गया। अब सेंटेंस कैसे सेंटेंस में स्ट्रेस सकता है, कैसे वर्ड में स्ट्रेस सकता है, कौन सा सेकेंडरी होता है, कौन सा प्राइमरी होता है, उसके ऊपर हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सेंटेंस, सेंटेंस में कैसे स्ट्रेस सकता है। जैसे हम एक उदाहरण लेते हैं, where are you going.
अब देखिए, हम किसी भी भारतीय भाषा में इसको, भारतीय भाषा हमारी अगर मदर टंग है, चाहे हिंदी है, चाहे तेलुगु है, मलयालम है, कोई भी भारतीय भाषा है, तो उसमें अगर हम बोलेंगे तो इसको हम ऐसे बोलेंगे वेयर are you going. हम एक ही लाइन में इसको बोलने का प्रयास करते हैं, क्योंकि हमारी हमारी जो मदर टंग है उसमें उसमें इसी तरह से बोला जाता है, उसमें किस किसी प्रकार का उतार चढ़ाव हम उसमें नहीं करते हैं। लेकिन अगर कोई ब्रिटिशर्स बोलेगा, कोई अमेरिकन बोलेगा, तो इसको इस तरह से नहीं बोलेगा। वो किसी इसके एक भाग पर ज़्यादा जोर देकर बोलेगा और बाकी भागों को उतना जोर नहीं देगा, बराबर का जोर नहीं देगा। जैसे वो बोलेगा वेयर are you going, वो इस तरह से नहीं बोलेगा। वेयर एक तो ये प्रोमिनेंस से सुनाई देगा और दूसरा जो गोइंग है वो प्रोमिनेंस से यानी प्रमुखता से सुनाई देगा। वेयर are you, ये आ हो गया, ये यू हो गया, केवल सिंपल जोर नहीं देना इस पे। Where are you going, where are you going, where are you going, यानी कि वेयर पर साउंड ऊपर जाएगी, आर और यू पर नीचे आएगी, गोइंग पर वापस ऊपर जाएगी। तो इस प्रकार से यहां पर जो स्ट्रेस दिया अपन ने वो किस पर दिया है, गोइंग पर दिया है। तो गोइंग पर जो है वो आपकी वॉइस जो है, where are you going, where are you going, what is your question, what is your question. तो क्वेश्चन पर आप ज्यादा जोर दे रहे हैं। तो इस तरह से जो जिस भाग पर ज्यादा जोर दिया जाएगा वो कौन सा होगा, वर्ड होगा। ये तो हो गई आपकी एक बात कि हमने किस पे जोर दिया, सेंटेंस स्ट्रेस पर। अब हम बढ़ते हैं आगे किस पर, वर्ड स्ट्रेस पर। वर्ड स्ट्रेस दो होते हैं। यहां पर हमने अभी अभी देखा है, देखिए कि जो सेंटेंस स्ट्रेस में हमने क्या बताया कि वर्ड स्ट्रेस दो होते हैं, प्राइमरी होता है और सेकेंडरी होता है, प्राइमरी होता है और सेकेंडरी होता है। तो दो स्ट्रेस होते हैं। प्राइमरी अधिकतर शब्दों में एक ही स्ट्रेस होता है, वो कहलाता है primary stress. Most of the words, अधिकतर शब्दों में जो स्ट्रेस काम में लिया जाता है वो यही प्राइमरी या मुख्य स्ट्रेस जो है वो ही काम में लिया जाता है। तो फिर सेकेंडरी स्ट्रेस कहाँ लगता है? ऐसे शब्द जो बड़े हैं। देखिए, आप जब भी हम कोई शब्द बोलते हैं, शब्द का उच्चारण करते हैं, तो उसके लिए फोर्स की आवश्यकता होती है, उसके लिए बल की आवश्यकता होती है, उसके लिए पावर की आवश्यकता होती है। जब कोई लंबा शब्द होता है तो उसका उच्चारण हमें करने के लिए ज़्यादा पावर की जरूरत होती है। तो एक पावर से, एक स्ट्रेस से हमारा काम नहीं चलता है। उसका उदाहरण भी मैं अभी आपके सामने रखूंगा। तो उसको उ, उ, उस लंबे शब्द का उच्चारण करने के लिए हम दो जगह स्ट्रेस लगाते हैं, एक तो शुरू में और दूसरा उसके बाद वाले भाग में। तो दो भागों में उस पर स्ट्रेस लगता है तो उसको आसानी से बोला जा सकता है। अब हम बात किसकी कर रहे हैं, वर्ड स्ट्रेस की बात कर रहे हैं।
चलिए वर्ड स्ट्रेस में हम सबसे पहले देखते हैं प्राइमरी स्ट्रेस। प्राइमरी स्ट्रेस किस तरह से है उसके ऊपर बात कर देते हैं। प्राइमरी स्ट्रेस, प्राइमरी स्ट्रेस। अब प्राइमरी स्ट्रेस कोई भी शब्द दे रखा है उसके ऊपर की तरफ इस तरह से मार्क होता है, इस तरह से जो है प्राइमरी स्ट्रेस मार्क होता है। अब इसको उदाहरण समझने के लिए एक शब्द देते हैं हम, इंफॉर्मेशन। ये एक बहुत अच्छा शब्द है सीखने के लिए। हम इस शब्द से कठिन शब्द भी नहीं है, हम परिचित भी हैं। इंफॉर्मेशन। अब कोई भी व्यक्ति जो इंडियन लैंग्वेज से आता है, जिसकी मदर टंग भारतीय भाषा है, हिंदी है, पंजाबी है, आ, कोई सी भाषा है, मराठी है, तो वो इसको पढ़ेगा तो वो अपनी मदर टंग में पढ़ता आया है, जो लिखा है वो पढ़ रहा है। तो हम सभी यही करते हैं, जो लिखा है वो पढ़ रहा है। लेकिन इंग्लिश में क्या है कि इंग्लिश एक पूर्ण रूप से साइंटिफिक लैंग्वेज नहीं है, जहाँ तक लिखने और बोलने का सवाल है। क्यों, कैसे नहीं है? क्योंकि इसमें बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जो जैसे लिखे जाते हैं वैसे बोले भी नहीं जाते हैं। एक सर्वे के अनुसार, एक एस्टिमेट के अनुसार 80% वर्ड्स इंग्लिश में ऐसे हैं जो फोनेटिकली वैसे नहीं लिखे जाते हैं, जैसा आप बोल रहे हैं वैसा आप उसको नहीं लिख रहे हैं। तो इस, इस, इस बात को लेकर ये और अलग बात है, इस पर और बात करेंगे। ये जो शब्द है कौन सा, तो हम जो भारतीय भाषाओं से इसको क्या पढ़ेंगे, इंफॉर्मेशन। मेरे पास एक इंफॉर्मेशन है, I have got N, N भी लगा देंगे इसके साथ में। क्यों, क्यों, क्यों लगा देंगे? क्योंकि आई है, लेकिन इन, इसके आगे ना तो ए लगेगा ना एन लगेगा, ये कुछ भी नहीं लगेगा, क्योंकि इंग्लिश में इंफॉर्मेशन जो है अनकाउंटेबल है, इसको गिना नहीं जा सकता इंग्लिश में। तो आप इसके आगे ए एन कुछ भी नहीं लगा सकते हैं। आप यूँ कह सकते हैं I have some information, I don't have any information, ये कह सकते हैं। लेकिन आप ये एक या दो, मेरे पास पाँच इंफॉर्मेशन है, ये कहना गलत है क्योंकि ये अनकाउंटेबल है। चलिए आगे बढ़े, इंफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। अब यहां पर इसमें स्ट्रेस लग रहा है मां पर। देखिए अब अभी हम इसको क्या बोल रहे हैं, इंफॉर्मेशन। क्या बोल रहे हैं हम, इंफॉर्मेशन। अब यहां पर स्ट्रेस किस पे लग रहा है, मे म पर लग रहा है। इसका रूल ये होता है कि जो शन वाला, जो शब्द शन से समाप्त होता है, जिसमें लास्ट में टी आई ओ एन आता है, उससे जस्ट पहले वाले सिलेबल पर इसमें स्ट्रेस लगता है।
अब ये वापस से यहाँ पर एक शब्द आया, आगे बढ़ने से पहले उसको भी मैं क्लियर कर दूं। यहाँ पर एक शब्द आया सिलेबल, और ये बहुत आएगा, ये बार बार आएगा, बिना सिलेबल के स्ट्रेस नहीं होगा, तो इसको समझना भी हमें जरूरी है। सिलेबल क्या होता है? Any of the units into which a word is divided, कोई भी इकाई जिसपे एक शब्द को बांटा जा सकता है। Any of the units into which a word is divided containing a vowel sound, containing a vowel sound and one और मोर कॉन्सोनेंट्स। क्या बोला है मैंने? ऐसा कोई भी किसी शब्द का की कोई भी इकाई, उसका भाग, यानी कि शब्द के भाग कर रहे हैं हम, यहां पर इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन के हम भाग करेंगे यहां पर, तो कोई सी भी इकाई जिसमें उसमें अपना खुद का वाउल साउंड हो, वाउल नहीं, केवल वाउल नहीं। जैसे मैं उदाहरण दूं आपको, देखिए आप, ये क्या है? का, क्या है? का। लेकिन जैसे ही यहां पर मैंने ई लगा दिया, ये क्या हो गया? ये हो गया केयर। लेकिन यहां पर देखिए दो वाउल है, ये भी वाउल है, ये भी वाउल है, लेकिन साउंड दो नहीं है। समझिए आप इस बात को, समझ रहे हैं? साउंड यहां पर दो नहीं है, साउंड केवल आ की ही है, एक ही है, के, ये केरे नहीं है, यानी कि इस ई का कोई साउंड नहीं है। तो सिलेबल में हम उसी को कहेंगे कि किसी भी शब्द का एक भाग या उसकी एक इकाई जिसमें उसमें वाउल साउंड होना जरूरी है। केवल वाउल लिखा है और उसका उच्चारण नहीं है, उसको हम नहीं गिनेंगे, उसमें उसको काउंट नहीं करेंगे। तो any of the units into which a word is divided containing a vowel sound and one और मोर कॉन्सोनेंट, जिसमें एक वाउल साउंड हो और एक या एक से अधिक क्या हो, कॉन्सोनेंट हो। आपको मुख्य रूप से वाउल देखना है। जैसे हम जिन मात्राओं का हम प्रयोग करते हैं ना हिंदी में, बस आप यूं समझ लीजिए वो मात्रा ही आ, मात्रा और उसके साथ में है जो कॉन्सोनेंट है वो एक सिलेबल बनाता है। अब देखिए इसमें कितने सिलेबल है, यहां पर ये साउंड है ई इन, तो ये एक हो गया, फोर दो हो गया, तीन में और चार शन, ये हो गया। तो कितने हो गए आपका, एक दो तीन और चार। कितने सिलेबल हो गए? One, two, three and four. ये फोर सिलेबिक वर्ड है। तो कोई सा भी शब्द है, अब इसमें कितने सिलेबल है? इसमें एक ही सिलेबल है, आ की मात्रा है कार। इसमें कितने सिलेबल है? दो वाउल हैं, लेकिन सिलेबल एक है, के। क्या है वो? के। तो इस तरह से हम देखते हैं, वापस आ जाते हैं इंफॉर्मेशन पे। हम बात किसकी कर रहे हैं? प्राइमरी स्ट्रेस की। बात किसकी कर रहे हैं? वर्ड स्ट्रेस की। वर्ड स्ट्रेस में हम प्राइमरी स्ट्रेस, प्राइमरी जो स्ट्रेस है उसमें हमने एक उदाहरण दिया इन्फॉर्म, इंफॉर्मेशन। और उस उदाहरण कैसे स्ट्रेस जो है, कैसे एक्सेंट जो है उस शब्द के उच्चारण को प्रभावित करता है, उसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। यहां पर स्ट्रेस किस पे लग रहा है? मे पर लग रहा है, म पर लग रहा है। तो यहां पर ये जो भाषा यहाँ चली देखिए, ये इन फोर की जगह इन्फो हो गया और यहाँ पर ये मे हो गया और वापिस ये उतारा गया। ये शब्द जो है इस तरह से बोला जाएगा। अब बोला कैसे जाएगा? ये इंफॉर्मेशन नहीं है, इंफॉर्मेशन नहीं बोला जाएगा, ये बोला जाएगा इन्फो। इन्फोर से क्या हो गया वो? इन्फो। क्यों हो गया? क्योंकि उसको साउंड नहीं मिल रही है। साउंड, हम, हमें साउंड कहाँ देनी है? उसको मे को देनी है। मे को ज्यादा साउंड देनी है तो उसके लिए बचा के रखनी है हमें। तो इन्फो क्या हो गया ये? Info, information. Have you got the information? Information, information. तो ये इंफॉर्मेशन नहीं होके क्या है ये? इंफॉर्मेशन है। तो ये आपका ये म के ऊपर जो साउंड, ये स्ट्रेस लगा है इस तरह से ये ऊपर की तरफ, ये आपके प्राइमरी स्ट्रेस का उदाहरण है। अब हम ये भी साथ में ये भी देख रहे हैं कि सेकेंडरी स्ट्रेस का उदाहरण भी एक हम देख लेते हैं। देखिए second stress, secondary stress, second stress. First हम देख लिया प्राइमरी मुख्य, ये कब आता है? Secondary stress is use in longer words, जिसमें ज्यादा लंबा शब्द है जिसको उच्चारण करने में ज्यादा कठिनाई होगी, उसके लिए इसका हम यूज करते हैं। यह देखिए, अब इस पे ये तो लग रहा है आपका सेकेंडरी स्ट्रेस, मैंने आपको अभी बताया प्राइमरी स्ट्रेस क्या कहाँ होगा? ये जो वर्ड चल रहा है उसमें ऊपर की तरफ होगा, और सेकेंडरी स्ट्रेस कहाँ होगा? उस शब्द के नीचे की तरफ होगा। जैसे यहाँ, यहाँ लगाया मैंने, इस ये जो है वो कौन सा स्ट्रेस है? सेकेंडरी स्ट्रेस है। अब ये और ये अभी मैंने आप, आपको एक रूल बताया था शन वाला, तो जो शब्द सन से खत्म होते हैं, टी आई ओ एन से खत्म होते हैं, उसमें स्ट्रेस जो है उससे सन से पहले वाले सिलेबल पर लगता है। ये शन खत्म हो रहा है और इससे पहले वाला सिलेबल कौन सा है? टी, तो यहाँ पर स्ट्रेस लगेगा। तो ये, ये प्राइमरी स्ट्रेस तो टी पर लग गया, ट पर लग गया, और ये किस पे लग गया? क पर। तो ये तो हो गया आपका सेकेंडरी स्ट्रेस। सेकेंडरी स्ट्रेस कौन सा हुआ? क पर लगने वाला, सी पर नहीं, क्योंकि इसका साउंड क्या है? इसका साउंड है क, स, स साउंड नहीं है इसका। तो ये हो गया को, ये क नहीं है, कंपिटिटिव कंपटीशन नहीं है, को, कॉम्प टी शन, कंपटीशन। को से शुरू होगा, को में भी जोर है, को प प। अब ये पे नहीं है, कॉम्पे नहीं है, क्योंकि यह जोर यहां पर आ रहा है, तो इसको लिखा कैसे जाएगा? फोनेटिकली इसको ऐसे लिखा जाएगा, ये क, ये ओ, कॉम्प, ये हलंत वाला कॉम्प, क्या हो गया? कॉम्प, फिर टी, कॉम्प टी, और ये शन, ये श, और ये ना। ये फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन है इसका। अब इस पे वापिस स्ट्रेस लगा देते हैं। स्ट्रेस कहां आ गया? ये तो आ गया आपका सेकेंडरी, और ये आ गया आपका प्राइमरी। आपको एग्जाम में अधिकतर आपको मुख्य रूप से प्राइमरी स्ट्रेस ही पूछे जाते हैं। मुख्य रूप से आपको ये इसकी भी जानकारी होना आपको आवश्यक है, लेकिन मुख्य रूप से आपको प्राइमरी स्ट्रेस पूछे जाते हैं। मैंने आपको आपके सामने दोनों उदाहरण रख दिए, कंपटीशन भी रख दिया जिसमें हमने प्राइमरी सॉरी उसमें इंफॉर्मेशन भी रख दिया जिसमें हमने देखा प्राइमरी उस स्ट्रेस का उदाहरण, और कंपटीशन भी रख दिया हमने, कंपटीशन भी रख दिया, उसमें आपने देखा किसका उदाहरण, सेकेंडरी स्ट्रेस का उदाहरण। We go further, go ahead, आगे बढ़ते हैं हम। अब आगे जो हमारा जो अब हम मुख्य अपने टॉपिक पर आ जाते हैं, अपनी मुख्य बात पर आ जाते हैं कि किस प्रकार स्ट्रेस जो है वो डिटरमिन करता है आपके प्रोनाउंसिएशन को। क्या कैसे स्ट्रेस जो है आपके प्रोनाउंसिएशन को आ, डिटरमिन करता है। स्ट्रेस के बारे में हमने जानकारी दे दी। ऐसे देखिए, इसका सबसे अच्छे अच्छे से उदाहरण हम, उदाहरण से हम इसको समझते हैं। दो सिलेबल, ऐसे शब्द जिसमें दो सिलेबल, दो सिलेबल के ऐसे बहुत सारे शब्द इंग्लिश में होते हैं जो कि उनका एक्सेंचुअल पैटर्न, उनका एक्सेंचुअल, एक्सेंचुअल पैटर्न यानी एक्सेंट का पैटर्न, एक्सेंट किस पर लगेगा? दो सिलेबल, टू सिलेबिक वर्ड्स क्या होना चाहिए? There are a number of words of two syllable. बहुत अंग्रेजी में दो सिलेबल के बहुत सारे शब्द हैं जिन in which the accentual pattern, accentual pattern depends on whether the word is an adjective, a noun और अ वर्ब। कि वो जो शब्द है टू सिलेबल के ऐसे शब्द जिसपे उनका एक्सेंट इस बात पर निर्भर करेगा कि वो शब्द क्या है, वो शब्द एडजेक्टिव है, किस रूप से यह काम में आ रहा, आ रहा है, नाउन है, एडजेक्टिव है, नाउन है, या वो क्या है, वर्ब है। एडजेक्टिव है, नाउन है या वर्ब है, इस बात पर वो निर्भर करेगा। अब इस, इसको भी हम उदाहरण से देख लेते हैं कि किस तरह से ये ऐसे शब्द जो टू सिलेबिक वर्ड है उस पर एडजेक्टिव, नाउन और वर्ब से ये कैसे, अ, डिसाइड होगा, ये भी उस बात पर भी हम आ जाते हैं। यस, यहां पर हम देख लेते हैं, ये है एडजेक्टिव और ये है आपके वर्ब। एडजेक्टिव और नाउन का एक्सेंचुअल पैटर्न सेम होता है। एडजेक्टिव और नाउन का एक्सेंट, एक्सेंट का पैटर्न सेम होता है और वर्ब का, वर्ब का जो है वो एक तरह से अलग होता है उनसे। अब हम एक उदाहरण दे रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि एक शब्द दिया हमने, ये एक, ये नाउन भी होता है और वर्ब भी होता है। जैसे उदाहरण से मैं देख, दोनों के उदाहरण दिख रहा हूं, देखिए, Sahara is the largest, largest desert in the world.
They deserted they deserted the village. देखिए, दोनों में क्या आ रहा है? Sahara is the largest desert. ये क्या है? ये एक एडजेक्टिव है, वो किसके किससे किससे पहले लगा है? नाउन से पहले। तो यहाँ पर ये यू क्या यूज हो रहा है इसका? नाउन है। तो जब कोई भी शब्द एक जैसा एडजेक्टिव और नाउन की तरह से यूज होता है तो उसमें हमेशा उस पर लगने वाला स्ट्रेस पहले सिलेबल पर लगेगा, फर्स्ट सिलेबल पर। यानी कि यहाँ पर क्या, किस पर लगेगा? ये ड पर लगेगा, डेजर्ट। तो साउंड क्या हो गया? डेजर्ट हो गया। और इसमें किस पे लगेगा? सेकंड सिलेबल पर। दो सिलेबल है इसमें, डे यानी कि एक तो एक ही मात्रा है और एक अर है, अर, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर सिलेबल किस पे लगेगा? स्ट्रेस किस पे लगेगा? वो लगेगा आपका एस पर। तो इस तरह से हम यहाँ पर दो, दो, दोनों ही जगह पर डेजर्ट का यूज हुआ है। डेजर्ट एक नाउन है और ये क्या है? ये है आपकी वर्ब, ये है आपकी verb, they deserted the village. अब इस पे देखिए, अब इसका, इसका दोनों का किस तरह से एक, एक ही शब्द है, एक ही स्पेलिंग है, समान स्पेलिंग होते हुए भी इनका उच्चारण कैसे बदल जाता है उसका उदाहरण देखिए। ये क्योंकि ड पर इस पे वो लग रहा है, स्ट्रेस लग रहा है, इसलिए ये एक ही मात्रा बनाएगा, स्ट्रोंग होगा। डे, फिर ज, अट, र आएगा ही नहीं इसमें, desert. Sahara is the largest desert, desert, day ज ट, र नहीं है, डेजर्ट। तो यहाँ पर यह हो गया डेजर्ट। क्यों? क्योंकि इस पे जोर ड पे लग रहा है। उसी तरह से इस पे देखिए आप, ये जोर किस पर आ रहा है? स पर आ रहा है, ज पर आ रहा है। तो यहाँ पर ये डे की जगह डी हो गया और ये आपका ज ऐसा का ऐसा, और उधर नहीं आ रहा था, र साउंड नहीं था, लेकिन इधर आएगा क्योंकि इस पे जोर दिया जा रहा है तो र का साउंड भी आ जाएगा। डिजर्ट, क्या हो गया ये? डिजर्ट। ये डेजर्ट है, ये डिजर्ट है। इसमें फर्स्ट सिलेबल पर जो है वो स्ट्रेस लग रहा है, इस पे सेकंड सिलेबल पर लग रहा है। तो वापस मैं एक बार सरल शब्दों में इस नियम को दोहरा देता हूँ। ऐसे शब्द जिसमें दो सिलेबल हो और उनका एक्सेंट इस बात पर निर्भर करता है कि वो नाउन है, एडजेक्टिव है या वर्ब है। यदि वो नाउन और एडजेक्टिव के रूप में यूज में आएँगे तो उनके ऊपर सिलेबल जो है फर्स्ट सिलेबल पर स्ट्रेस लगेगा। नाउन और एडजेक्टिव में फर्स्ट सिलेबल पर स्ट्रेस लगेगा, लेकिन वो वर्ब होते ही अगर वो वर्ब के रूप में प्रयोग में लाया जाएगा तो उसमें सेकेंड सिलेबल पर स्ट्रेस लगेगा। यहाँ पर हमने दोनों का उदाहरण देख लिया और साथ में हमने ये भी देखा है कि किस तरह से इनका नाउन और एडजेक्टिव या इसमें स्ट्रेस बदलते ही ये कैसे डे हो गया ये और कैसे डी हो गया, कैसे उनका उदाहरण, कैसे उनका यूज, उनका स्ट्रेस शिफ्ट होते ही उनका उच्चारण बदल गया। तो स्ट्रेस आपका उच्चारण निर्धारित करता है, न कि उच्चारण स्ट्रेस निर्धारित करता है। महत्वपूर्ण क्या है? महत्वपूर्ण आपका स्ट्रेस है। स्ट्रेस लगने से उस शब्द का उच्चारण निर्धारित होगा। आगे बढ़ जाए हम, एक उदाहरण दिया हमने किसका? डेजर्ट का। एक अच्छा उदाहरण देखिए आप इसको, आ, बहुत सारी बार इस शब्द को भी गलत उच्चारण किया जाता है। बहुत साधारण शब्द है, रोजमर्रा में काम में आने वाला शब्द है। अब यदि हम उसको नाउन की तरह से यूज करेंगे, नाउन या एडजेक्टिव के रूप में यूज करेंगे, नाउन या एडजेक्टिव, और ये क्या हो जाएगी? वर्ब। अगर हम उसको नाउन की तरह यूज करेंगे तो ये क्या है? ये जोर किस पर आ रहा है? फर्स्ट सिलेबल पर। और वर्ब की तरह करेंगे तो क्या होगा? सेकंड सिलेबल पर। अब इस पे करेंगे तो ये क्या हो गया? रे को ड, रिकॉर्ड। यहां पर जोर किस पे है? ए पर। रिकॉर्ड, रिकॉर्ड है, नाउन है तो रिकॉर्ड है। और अगर वर्ब है तो क्योंकि ये जोर किस पर आ रहा है? क पर आ रहा है, तो ये रे की जगह क्या हो गया? री हो गया, जो स्मूथ साउंड है, जो हल्का साउंड है, जो शॉर्ट साउंड है, री कोड, रिकॉर्ड। तो रे से क्या हो गया? वो री हो गया। एक और अच्छा उदाहरण देखिए, बहुत फर्क पड़ जाता है इसमें देखिए उच्चारण में। और आपको ये अगर नाउन है, जिसे अपन नहीं कहते हैं रेबल, ये रेबल, रेबल, तो इसमें क्यों रे, रे क्यों है? क्योंकि इस पे फर्स्ट सिलेबल नाउन है तो फर्स्ट सिलेबल पर इस पर आ, वो स्ट्रेस आ रहा है। तो यहां पर ये क्या हो गया? रे बल, रेबल। और ये क्या हो गया? ये क्योंकि वर्ब है तो यहाँ पर स्टेज कहाँ लगा है? सेकेंड पर। तो ये हो गया री री, रिबेल। ये रेबल है, ये रेबल है, ये रिबेल है। और इसी से आपने सुना हो तो रिबेलियन रिबेलियन विद्रोह जिसको कहते हैं, उसको क्या बोल देंगे? हम रिबेलियन ही बोल देंगे, क्योंकि उस पर भी जो स्ट्रेस है वो ब पर लग लग रहा है। रिबेलियन रिबेलियन रिबेलियन, इस तरह से। तो हमने यहाँ देखा रिकॉर्ड कर दिया हमने, फिर उसके अलावा हम, हमने रेबल कर दिया। और उस, इसका उदाहरण देखिए, ये एक बहुत अच्छा उदाहरण है और बहुत ज़्यादा इसमें आ, इस इस तरह का फर्क आपको देखने में मिल जाएगा। यस, ये क्या है? अगर ये ये एक ऐसा शब्द है जो नाउन में भी काम आता है, आपका नाउन भी है, एडजेक्टिव भी है और आपका वर्ब भी है। नाउन में, और हालाँकि पैटर्न उसका वही है, अगर ये नाउन या एडजेक्टिव में होगा तो स्ट्रेस का लगेगा फ़र्स्ट लेवल पर। तो ये क्या होगा? प्रे। क्या हो गया ये? प्रे जेंट। क्या हो गया? प्रेजेंट, जिसको आप नहीं कहते गिफ्ट, दोनों दोनों जगह पे। In the present, in the present situation, situation noun है, प्रेजेंट क्या हो गया? uh, आपका एडजेक्टिव हो गया। In in the present situation, तो प्रेजेंट है वो, प्रे प्रेजेंट है। या गिफ्ट के लिए my father gives me present, क्या होगा वो? Present on my birthdays every year. तो my father gives me a present, तो यहाँ पर ये क्या होगा? प्रेजेंट होगा। लेकिन जैसे ये वर्ब होगी ये हो जाएगा प्री, और ये जो अ का साउंड है वो हो जाएगा यहाँ पर ए, प्रेजेंट। आप कभी भी कोई प्रोग्राम आता है और वो स्पॉन्सर्ड होता है तो आप उसको सुने सुनेंगे तो आपको इस ये जो फर्क है वो आपको अच्छी तरह सुने देगा। This programme was presented, आप सुने उसको ध्यान से, प्रेजेंटेड होगा, वो प्रेजेंटेड नहीं होगा। वो क्या बोलेंगे, आप उसको ध्यान से सुनेंगे तो वो उसमें बोला जाएगा this programme was presented, presented, presented. इस पे अगर ईडी आ जाएगा तो ये ई, ईड की मात्रा इस पर, ईड की मात्रा इस पर आ जाएगी, तो ये प्रेजेंटेड हो जाएगा, ना कि प्रेजेंटेड। हमारे लिए हम चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से ये प्रेजेंटेड हो जाएगा। एक दो शब्द और देते हैं इसको समझने के लिए। एब्सेंट, ये नाउन और एडजेक्टिव, नाउन एडजेक्टिव, और ये क्या है? वर्ब, ये भी एब्सेंट, एब्सेंट। इसको कैसे? फ़र्स्ट पर, इस पे सेकंड पर, ए, ए, एब, एब, एब्सेंट, क्या हो गया? एब्सेंट। और ये क्या हो गया? ये हो गया अब, अब absent. He had absented himself, उसने अपने आप को एब्सेंट कर दिया। और ये जो है वो है एब्सेंट। तो आपको अब हमने देखिए कि कौन कौन से उदाहरण देख लिए हमने इसमें। आ, सबसे पहले आ, जो है ये आ, इससे पहले हमने प्रेजेंट देखा, रेबल देखा, रिकॉर्ड देखा, और आ, जो शुरुआत में एक उदाहरण हमने और देखा था। तो इस तरह से ये ये सारे उदाहरण देख लिए। एक एक दो उदाहरण और दे दीजिए। ये है, ये भी बहुत ज़्यादा यूज होता है। अगर ये ये नाउन है, सॉरी, प्रोड्यूस, ये वर्ब है तो ड पर आएगा। किस पर आएगा? ड पर आएगा। अब इसका देखिए पी, ये ओ है क्योंकि जोर इसी पे आ रहा है तो इसको हम क्या बोलेंगे? प्रो। फिर ड, उ की मात्रा और स, प्रोड्यूस, प्रोड्यूस। लेकिन ये वर्ब होते ही प्र हो जाएगा, प्र, प्र, प्र। फिर वापिस स्ट्रेस लग गया, ड, य, उ की मात्रा और एस। ये क्या हो गया? प्रोड्यूस। अगर वर्ब है तो इंडिया प्रोड्यूस्ड वीट, जो भी है तो। और ये अगर वो नाउन या एडजेक्टिव है तो वो क्या हो जाएगा? Produce. India the the produce India has made, जो भी। तो इस तरह से वो उसमें क्या कहलाएगा? वो प्रो कहलाएगा। तो यहाँ पर हमने इन कुछ उदाहरण से इसके अलावा आप और भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। किस पर कर सकते हैं आप, उस पे देखिए एक शब्द इस पे, इस पे आप देखना, इनके उदाहरण देखना, ऑब्जेक्ट, ये एक ये देखना, इंक्रीज, एक ये देखना, डिक्रीज, इनके ऊपर भी आप इनको देखिएगा और इसके ऊपर प्रैक्टिस कर दीजिए। तो यहाँ पर हमने अभी ये देखा कि किस प्रकार जो है स्ट्रेस किसी शब्द के उच्चारण को प्रभावित करता है। यस, अब इसके साथ में।